हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Target Vision में। आज की इस वीडियो में हम इतिहास के VVI प्रश्न करेंगे। तो चलिए आज देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, अंकोर वाट का मंदिर कहाँ स्थित है? Option number A Vietnam, B Thailand, C Laos, D Cambodia. तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा, इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी कंबोडिया हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, the history of the loss of the Vietnam किसने लिखा? तो पहला ऑप्शन दिया हुआ है ए हो ची मिन्ह, दूसरा फान वोई चाओ, सी कुआंग, डी त्रियू। तो क्वेश्चन नंबर दो का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, इसका सही आंसर हो जाएगा फान वोई चाओ, जिन्होंने the history of the loss of Vietnam लिखे थे। तो क्वेश्चन नंबर तीन है, मार्च 1946 ईस्वी में फ्रांस एवं वियतनाम के बीच होने वाला समझौता किस नाम से जाना जाता है? तो पहला ऑप्शन दिया हुआ जनेवा समझौता, बी में दिया हुआ हनोई समझौता और सी में पेरिस समझौता, डी में धर्मनिरपेक्ष समझौता। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, हनोई समझौता होगा। चार नंबर करते हैं क्वेश्चन। चार नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, किसी प्रसिद्ध, किस प्रसिद्ध दार्शनिक ने एक अदालत लगाकर अमेरिका को वियतनाम युद्ध के लिए दोषी करार दिया? तो पहला ऑप्शन है रसेल, दूसरा ऑप्शन हो ची मिन्ह और तीसरा ऑप्शन है नरोत्तम और चौथा है रूसो। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर पाँच करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर पाँच में हिंदी, हिंद चीनी क्षेत्र में अंतिम युद्ध समाप्ति के समय में अमेरिकी राष्ट्रपति थे। पहला दिया ऑप्शन वाशिंगटन, दूसरा निक्सन, तीसरा जॉर्ज बुश और चौथा रूजवेल्ट। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा निक्सन हो जाएगा, निक्सन हो जाएगा। अब हम क्वेश्चन नंबर छः करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर छः में कह रहा है, हुआ हुआ आंदोलन किस प्रकृति का था? किस प्रकृति का था? तो पहला ऑप्शन दिया हुआ क्रांतिकारी, दूसरा ऑप्शन धार्मिक, तीसरा समाजवादी साम्राज्यवादी समर्थक और चौथा क्रांतिकारी धार्मिक। तो इसका जो आंसर हो जाएगा, सही आंसर वो हो जाएगा, वो हो जाएगा डी, क्वेश्चन नंबर सात में दिया हुआ हिंद चीन क्षेत्र में कौन से देश आते हैं? तो पहला ऑप्शन दिया हुआ है चीन, वियतनाम और लाओस। दूसरा ऑप्शन में है हिंद, चीन, वियतनाम और लाओस। तीसरा ऑप्शन में दिया कंबोडिया, वियतनाम और लाओस। चौथा ऑप्शन में दिया हुआ कंबोडिया, वियतनाम, चीन और थाईलैंड। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी। तो आगे का क्वेश्चन हम करते हैं। तो आठ नंबर क्वेश्चन हम करते हैं। आठ नंबर क्वेश्चन में है हिंद चीन पहुँचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे? तो ए में दिया हुआ है ब्रितानी, बी में फ्रांसीसी, सी में पुर्तगाली, डी में डच। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हो जाएगा सी, पुर्तगाली। और नौ नंबर का क्वेश्चन है हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते थे। पहला ऑप्शन दिया हुआ है फ्रांसीसी, दूसरा में शासक वर्ग और तीसरा में कोलोन और चौथा में जनरल। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कोलोन। हिंद चीनी हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते थे कोलोन। दस नंबर क्वेश्चन, नरोत्तम सिहानुक कहाँ के शासक थे? तो पहला ऑप्शन है वियतनाम, बी में लाओस, सी में थाईलैंड, डी में कंबोडिया। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, कंबोडिया। ग्यारह नंबर क्वेश्चन हम करते हैं, रूस में कृषक दास प्रथा का अंत कब हुआ? तो ए में ऑप्शन दिया हुआ अठारह सौ इकसठ ईस्वी में, बी में है अठारह सौ बासठ ईस्वी ईस्वी में, सी में अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में, डी में अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, वो अठारह सौ इकसठ ईस्वी में रूस में कृषक दास प्रथा का अंत हुआ था। क्वेश्चन नंबर बारह, साम्यवादी शासन का पहला प्रयोग कहाँ हुआ था? तो पहला पहला है रूस, दूसरा है जापान, तीसरा है चीन और चौथा है क्यूबा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा रूस। रूस में साम्यवादी शासन का पहला प्रयोग हुआ था। तेरह नंबर क्वेश्चन करते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन में है रूस में जार का अर्थ क्या होता है? तो ए में दिया हुआ है पीने का पानी, पीने का बर्तन, और बी में पीने पीने सॉरी पानी रखने का मिट्टी का पात्र, सी में रूस का सामंत और डी में रूस का सम्राट। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा रूस का सम्राट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर चौदह में है कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था?
इसमें दिया हुआ है पहला ऑप्शन इंग्लैंड, दूसरा ऑप्शन जर्मनी, तीसरा इटली और चौथा रूस। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, जर्मनी में कार्ल मार्क्स का जन्म हुआ था। पंद्रह नंबर क्वेश्चन करते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है कास दास कैपिटल किसकी रचना है? दास कैपिटल किसकी रचना है? तो पहला ऑप्शन दिया हुआ कार्ल मार्क्स, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ लेनिन और तीसरा ऑप्शन दिया हुआ बिस्मार्क और चौथा ऑप्शन दिया हुआ गांधी। तो दास कैपिटल कार्ल मार्क्स की रचना थी, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही हम वीडियो लाते रहेंगे।